अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पे वापस से स्वागत है। gold का चार्ट है ये, 2032 डॉलर के आसपास gold प्राइसेस चल रहे हैं। कल gold प्राइस पॉजिटिव जोन में एंट्री हो गई थी gold प्राइसेस की। कल हमारा बाई सिग्नल भी था gold प्राइसेस में। बाई सिग्नल इनिशिएट हुआ था 2025 के आसपास, यानी कि तकरीबन इस कैंडल के आसपास हमारा 2025 डॉलर के आसपास बाई सिग्नल इनिशिएट हुआ था। 2036 का हमारा टारगेट था, बट 2035-50 के आसपास, यानी कि तकरीबन यहाँ हमने एंट्री एग्जिट कर ली। दिक्कत ये थी कल के थोड़ा सा डिसी हो रहा था gold प्राइसेस, थोड़ा सा डिजीनेस आई भी gold प्राइसेस के अंदर, बट यह है कि 2037-38 के बाद डिजीनेस आई और 37 से तकरीबन 2020 तक gold चला गया था। फिर एक अच्छी रिकवरी ज़रूर gold के अंदर आई, बट यस डिजीनेस तो आ गई थी। अगर प्रॉफिट बुक नहीं करते तो हमारा 2021 डॉलर का जो स्टॉप लॉस था वो हिट होना तय था। तो प्रॉफिट बुक करने की वजह से हमारा स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ और साढ़े दस डॉलर का प्रॉफिट था कल gold प्राइसेस में। टारगेट से पहले या फिर टारगेट के बाद मैंने आपको एक Market Commentary के अंदर अपडेट दिया था। उस टाइम 2034 डॉलर के आसपास gold प्राइसेस चल रहे थे। अपडेट में मैंने आपको बताया था कि gold प्राइसेस पॉजिटिव जोन में एंट्री कर चुके हैं। आपको ट्रेंड डिसाइडर भी दिया था। ट्रेंड डिसाइडर था 2023 डॉलर। 2023 डॉलर के नीचे एक भी कैंडल नहीं बनी है। आप ये देख सकते हो सारे के सारे ये विक्स हैं। तो 2023 का जो लेवल था वो वैलिड था उस टाइम। अभी लेवल ऑफ कोर्स चेंज होंगे, बट 2023 के ट्रेंड डिसाइडर ने परफेक्ट काम किया और 2020 से मार्केट ऊपर चला गया। Market Commentary और पेड सिग्नल्स की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अभी 2031-32 के आसपास चल रहा है। आज जो है जर्मनी के जीडीपी नंबर्स हैं, उसके बाद शाम को 8:30 बजे कंज्यूमर कॉन्फिडेंस और जॉब ओपनिंग्स का डेटा है। कुछ भी सिग्निफिकेंट रहेगा तो मैं आपको टेलीग्राम और Twitter पे बता ही दूंगा। तो मेक श्योर आपने मुझे दोनों जगह फॉलो किया है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा है ताकि रोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिल पाए वीडियोस के। तो आज का रेजिस्टेंस, आज का सपोर्ट क्या है gold का, देख लेते हैं। आज का gold का सपोर्ट है 2020 डॉलर का, रेजिस्टेंस है आज का 2041 डॉलर का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव है तो रखिएगा ख्याल। अब चलते हैं चांदी की तरफ। कल सिल्वर भी बाइंग था हमारा, 2290 पे बाइंग था, 2319 का टारगेट था, बट ये जो सिल्वर में एक क्रैक आया था इससे पहले ही हम एग्जिट कर चुके थे 23 डॉलर के आसपास।
तो कल सिल्वर में भी प्रॉफिट था। रेजिस्टेंस सपोर्ट सिल्वर का क्या है देख लेते हैं। वैसे एमसीएक्स के भी gold सिल्वर के लेवल आपको Market Commentary में देखने को मिलेंगे। ध्यान रखिएगा एमसीएक्स के लेवल सिर्फ व्हाट्सएप वाली Market Commentary में आते हैं, यूट्यूब वाली Market Commentary में नहीं आते हैं। सपोर्ट है आज का बाईस नब्बे का, रेजिस्टेंस है आज का तेईस चालीस का। ट्रेंड इसका भी पॉजिटिव है, तो रखिएगा ख्याल। व्हाट्सएप वाली Market Commentary आप मेरी टीम के साथ व्हाट्सएप पे बात करके ले सकते हो, नंबर डिस्क्रिप्शन में है उनका। क्रूड ऑयल सतहत्तर डॉलर के आसपास चल रहा है, अभी भी फ्लैट जोन में है ये। एक अच्छी जो है इसने अस्सी डॉलर वाला जो रेजिस्टेंस, अगर आपको याद हो दो हफ्ते पहले मैंने वीकली एनालिसिस में आपको एक अस्सी डॉलर का रेजिस्टेंस दिया था, वहाँ से ज़बरदस्त क्रैक ज़रूर आया है, बट अभी भी वीक जोन में नहीं गया है crude oil prices. Weak zone में जाने के लिए इसको पार करना होगा छिहत्तर, यानी कि सेवेंटी सिक्स अगर ब्रेक करता है और उसके नीचे सस्टेन करता है तो पचहत्तर और चौहत्तर डॉलर तक जा सकता है। रेजिस्टेंस है आज का अठहत्तर बीस का, अठहत्तर बीस के ऊपर उन्यासी बीस जो कि उसने हाई बनाया था उसके आसपास, और अस्सी डॉलर तक जा सकता है। ट्रेंड इसका फ्लैट है, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं यूरो की तरफ। यूरो में कल आठ सौ दस का सपोर्ट था हमारा, आठ सौ दस के नीचे ज़्यादा कुछ हुआ नहीं, सात सौ पचानवे का लो बना। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है? सात सौ नब्बे आज का सपोर्ट है। सात सौ नब्बे के नीचे अगर जाके सस्टेन करता है, ध्यान रखिएगा इसे सस्टेन करने की आवश्यकता है। सात सौ नब्बे के नीचे सात सौ पचास तक जा सकता है। आठ सौ पचपन का रेजिस्टेंस है, एट फिफ्टी फाइव का तकरीबन यहाँ का। आठ सौ पचपन के ऊपर जाके अगर सस्टेन करता है तो फिर एक पॉजिटिव जोन में जाने की कोशिश हो सकती है, और आठ सौ पचपन के ऊपर आठ सौ अस्सी और फिर नौ सौ तक भी यूरो जा सकता है। ब्रिटिश पाउंड पे चलते हैं। यह है ब्रिटिश पाउंड, छब्बीस सौ पचास का कल सपोर्ट था हमारा, छब्बीस सौ इकसठ का लो बनाया, छब्बीस सौ पचास का सपोर्ट पूरी तरीके से फॉलो किया ब्रिटिश पाउंड ने। सत्ताईस सौ बीस का रेजिस्टेंस था, थोड़ी देर पहले हाई बनाया है सत्ताईस सौ बीस के ही। इसको रेजिस्टेंस के ऊपर जाके क्या कहते हैं मानना पड़ेगा, यानी कि 2720 के जो कल का रेजिस्टेंस था वो अभी भी वैलिड है। 2720 के ऊपर जाके अगर बॉडी बनती है, विक्स की बात नहीं हो रही है, बॉडीज़ की बात हो रही है, 2720 के ऊपर बॉडी बनती है तो ज़रूर ब्रिटिश पाउंड पॉजिटिव जोन में जा सकता है और 2720 के ऊपर 2770 और 2800 तक जा सकता है। हाउएवर अगर 2650 ब्रीच हो जो हो चुक हो जाता है तो 2600 तक ब्रिटिश पाउंड जा सकता है। अब आते हैं बिटकॉइन पे। यह है कल के लेवल, 43,600 का रेजिस्टेंस था, वो ब्रेक हो चुका है। 41,000 का जो सपोर्ट था वो अभी भी वैलिड है, रेजिस्टेंस में चेंज आएगा। 44,250 का रेजिस्टेंस है आज, आज इसके ऊपर 45,000 डॉलर तक जा सकता है। लेकिन अगर 41,000 ब्रीच होता है तो फिर बिटकॉइन के लिए इशू आ सकता है और 41,000 के नीचे 39,000 तक बिटकॉइन जा सकती है। जी हाँ, 2,000 डॉलर का क्रैक, अच्छा क्रैक आ सकता है 41,000 डॉलर के नीचे। एथेरियम पे आते हैं। 2210 का कल सपोर्ट था, ये कल का ही है, मंडे का, 2233 तक चला गया था। 2340 का रेजिस्टेंस था, वैसे सपोर्ट पॉजिटिव ही था, लेकिन मतलब कल ट्रेंड पॉजिटिव ही था, बट 2210 का सपोर्ट एक अच्छा एथेरियम ने फॉलो किया। आज का सपोर्ट है 2240 का, रेजिस्टेंस है आज का 2370 का। ट्रेंड इसका भी पॉजिटिव है तो ख्याल रखिएगा। पेड सिग्नल्स और Market Commentary की सारी जानकारी मेरी वेबसाइट पे है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। टीम का व्हाट्सएप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में है, कोई डाउट अगर आपको आ रहा हो तो टीम से व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं। वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।